लेकिन मेरी कुछ तबीयत ऐसी ख़राब हो गई और डॉक्टर्स ने मूवमेंट बिल्कुल बंद कर दी, मुझे हर टाइम बिस्तर पे रहना पड़ा। तो मैंने कभी टाइम पास के लिए कोई चीज़ नहीं लिखी। मेरी हमेशा ये कोशिश होती है कि जब भी कोई पढ़े, कोई बच्चा पढ़े, टीचर पढ़े या प्रिंसिपल या बैंकर, कोई भी पढ़े, तो उसकी जीवन में कुछ ना कुछ वैल्यू एडिशन होना चाहिए।
बिल्कुल।
इतनी मेहनत करनी है, 200 पेज की किताब लिखनी है तो 3 से 4 महीने, 5 महीने लग जाते हैं।
नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं राष्ट्र न्यूज़। जैसा कि आपको पता है कि समाज को यदि एक नई दिशा देना है तो निश्चित रूप से लोग कहते हैं कि आप अध्ययन करें, समाज का चिंतन करें, खासतौर पर उन विषयों का चिंतन करें जिनके ऊपर आपको काम करना है। यानी हम किताबों की यदि बात करें, जीवन को पढ़ने लिखने की बात करें, तो ऐसे में एक बड़ी शख्सियत हमारे बीच में JPS Jolly जी हैं, जो कि Jolly Uncle के नाम से प्रसिद्ध हैं। और इनसे हम जानने की कोशिश करेंगे कि क्या कुछ आपकी ज़िंदगी का जो ये अभी तक का सफ़र रहा। आप एक ऑथर हैं और एक यूट्यूबर भी हैं और तमाम देश विदेश में इनके नाम की चर्चाएं हैं। इनसे मुखातिब हैं और बातचीत करने की कोशिश करेंगे। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका राष्ट्र न्यूज़ में।
बहुत बहुत शुक्रिया कि आज आपने मौका दिया कि मैं सभी दर्शकों से बात करके अपने जो आज तक के अनुभव है मैं वो शेयर कर सकूं।
जी बिल्कुल। जी, तो बताइए, आप जिस तरह से Jolly Uncle के नाम से पूरे विश्व में प्रसिद्ध हैं, तो क्या कुछ कहना चाहेंगे अभी तक के सफ़र के बारे में?
जी। जी। आपको थोड़ा सा हो सकता है और सुनने वालों को भी लगे कि अजीब कि मैं मजबूरी में रा-, राइटर बना। लोग शौक किया राइटर बनते हैं, किसी को जुनून होता है राइटर बनने का, लेकिन मेरी कुछ तबीयत ऐसी ख़राब हो गई और डॉक्टर्स ने मूवमेंट बिल्कुल बंद कर दी, मुझे हर टाइम बिस्तर पे रहना पड़ता था। तो उस वजह से मेरे पास और कोई चॉइस नहीं थी। तो फिर मेरे पास यही था कि भी चलो कुछ कॉलम लिखता हूँ, और जब मैंने छोटे कॉलम लिखे, पब्लिक ने एक्सेप्ट किए और काफ़ी इंकरेजमेंट मिली। तो उसके बाद धीरे धीरे मैंने न्यूज़, बहुत सारे न्यूज़पेपर में 1700 से ज़्यादा आर्टिकल लिखे जो इंडिया में और इंडिया से बाहर पब्लिश हुए।
हम्म।
लेकिन अब तकरीबन पिछले 20 साल से मैं किताबें लिख रहा हूँ और अभी तक मेरी 42 बुक्स पब्लिश हो चुकी हैं। और मैं बहुत लकी हूँ कि हिंदुस्तान के जो लीडिंग पब्लिशर्स हैं, डायमंड बुक्स है, प्रभात प्रकाशन है, पीकॉक बुक्स है, एनबीटी, भारत सरकार, ये लोग मेरी किताबें बनाते हैं। और तकरीबन 30 से ज़्यादा देशों में मतलब कि लोग मेरी किताबें पढ़ते हैं। तो वहाँ से जब मैसेज आते हैं तो बड़ी तसल्ली और बड़ी खुशी होती है।
तो ये सवाल तो बिल्कुल जायज़ होता है कि क्या किस विषयों पर आधारित आपकी जो पुस्तक है वो किस विषयों को लेकर या फिर सामाजिक अटकलों को लेकर के है क्या?
मैंने कभी भी कोई, जब मैं कॉलम भी लिखता था, आर्टिकल भी लिखे, और अब जब मैं किताबें भी लिखता हूँ तो मैंने कभी टाइम पास के लिए कोई चीज़ नहीं लिखी। मेरी हमेशा ये कोशिश होती है कि जब भी कोई पढ़े, कोई बच्चा पढ़े, टीचर पढ़े या प्रिंसिपल या बैंकर, कोई भी पढ़े, तो उसकी जीवन में कुछ ना कुछ वैल्यू एडिशन होना चाहिए।
बिल्कुल।
वो किसी भी एज ग्रुप के हैं, लेकिन जब भी वो मेरी किताब आज पढ़ें, दस साल बाद भी पढ़ेंगे, तो मेरा प्रॉमिस है कि जब भी वो दो लाइनें भी पढ़ेंगे तो उनकी ज़िंदगी में एक पॉजिटिव सकारात्मक बदलाव ज़रूर आएगा।
तो क्या हमारे दर्शक ये समझ सकते हैं कि जो आप पुस्तक की रचना करते हैं, जो आप पुस्तक लिखते हैं, वो मोटिवेशनल टाइप होता है या किस टाइप का होता है?
हर लाइन में, हर वर्ड में एक संदेश होता है कि हम किस तरह अपनी, अपने परिवार की और अपने आसपास रहने वाले लोगों की, समाज की ज़िंदगी को बेहतर बना सकते हैं, क्योंकि एक अकेला आदमी कुछ नहीं कर सकता, लेकिन जब मिल के थोड़ा थोड़ा हम सारे करते हैं तो फिर चाहे देश की बात हो, समाज की बात हो, तो फिर बहुत बड़े बदलाव किए जा सकते हैं।
बिल्कुल। अच्छा, कि आपका चूँकि दौर एक काफ़ी गुजर चुका है और का, आप आप बता रहे हैं कि तीस पैंतीस सालों से आप किताब लिख रहे हैं, बुक लिख रहे हैं, तो क्या लगता है कि उस दौर से लेकर अभी तक के दौर में जो बदलाव हुए हैं, खासा बदलाव हुआ है, क्या उस बदलाव का इम्पैक्ट हमारे नौजवानों के ऊपर पड़ रहा है?
जी। नौजवान पीढ़ी जो है आज वो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया से इतनी ज़्यादा प्रभावित हो चुकी है कि किताबों से वो बहुत दूर हो चुके हैं।
बिल्कुल।
किताब पढ़ना उनको एक बोझ लगता है और दूसरा, अच्छे राइटर भी अब सामने नहीं आ रहे। रीज़न बीइंग कि मुझे थोड़ा अफसोस होता है कहते हुए कि पब्लिशर, बड़े बड़े पब्लिशर हैं, मतलब कि उनको राइटर को इतनी भी मजदूरी देना अच्छा नहीं लगता जितना कि एक डेली वेजर एक काम करता है, जो मजदूर दिहाड़ी पे करता है, उतने पैसे भी उनको देना जो है ना वो भी मुश्किल लगता है।
हाँ।
तो जब हम एक्सपेक्ट तो करते हैं कि एक अच्छा राइटर हो ताकि बच्चों को नई दिशा मिल सके, समाज को नई दिशा मिल सके, लेकिन आफ्टर ऑल उसने भी रोजी रोटी चलानी है, उसकी भी ज़रूरतें हैं, तो वो कहाँ से लिखेगा? अगर उसने इतनी मेहनत करनी है, 200 पेज की किताब लिखनी है, तो तीन से चार महीने, पाँच महीने लग जाते हैं। दिन रात जो मेहनत करेगा तो उसको कुछ तो मिलेगा। इसी करके जो अच्छे राइटर हैं वो भी धीरे धीरे दूर होते जा रहे हैं, पाठक भी धीरे धीरे दूर होते जा रहे हैं। इसलिए आज का युवा जो है वो भटक रहा है, उसको डायरेक्शन नहीं मिल रही, उसको सही दिशा नहीं मिल रही कि वो किस दिशा में आगे बढ़े। मैक्सिमम युवा आज की देख में देखो तो या तो वो नशे में है या वो देश छोड़ के अपने जो भी घर बार, प्रॉपर्टी, खेत बेच के तो वो बाहर जाना चाहते हैं।
अच्छा, देखिए, इसी में से एक हमारा सवाल ये है कि जिस तरीके से अभी आपने जिक्र किया है कि भाई कोई किताब पढ़ना नहीं चाहते हैं, लेकिन आजकल इलेक्ट्रॉनिक ज़माना आ गया है, कहते हैं कि, और प्रधानमंत्री ने भी इसका बहुत ज़्यादा प्रचार किया है कि भाई सब जो है वो इलेक्ट्रॉनिफिकेशन हो जाएगा और हर एक हर एक जगह पे आपको ऐसे उपकरण देखने को मिल जाएंगे।
जी।
तो क्या दर्शक क्या उम्मीद कर सकते हैं कि आपकी सारी पुस्तक जो अलग अलग साइट्स है वहाँ भी उनको उपलब्ध होगा?
मेरी तकरीबन तकरीबन सारी किताबें ई बुक, ऑडियो बुक में भी अवेलेबल हैं, लेकिन जो एक किताब, अब मेरी किताब है, मैंने पिछले तकरीबन बारह तेरह किताबों से अपना पैटर्न चेंज कर दिया।
वाह।
पहले हम पूरे पूरे चैप्टर लिखते थे, हज़ार, ग्यारह सौ, बारह सौ वर्ड का चैप्टर बनाते थे। अब मैं पॉइंटर बनाता हूँ ताकि अगर मुझे दो मिनट सिर्फ दे दे कोई आदमी मेरी किताब को, मेरा प्रॉमिस है कि तीस दिन के बाद उसकी पर्सनैलिटी, उसका आईक्यू लेवल तीस गुना उसके जो दोस्त हैं, उसके जो एज ग्रुप के साथी हैं, उनसे कहीं बेहतर हो जाएगा।
तो चलिए इसी उम्मीद के साथ JPS Jolly जी यहाँ से जा रहे हैं और ये कहते हुए जा रहे हैं कि इनकी आपका यूट्यूब चैनल भी है।
जी, मेरा यूट्यूब चैनल भी jolly अंकल के नाम से ही है।
तो इनके Jolly Uncle के नाम से इनका यूट्यूब चैनल भी है, आप चाहें तो उनके यूट्यूब चैनल पर भी जा करके और इनकी बातों को सुन सकते हैं और तमाम ऐसे साइट्स का भी उन्होंने जिक्र किया है जहां पर जाके आप इनकी किताबों को पढ़ सकते हैं। आप राष्ट्रवादी न्यूज़ से बातचीत कर रहे थे, आपका बहुत बहुत।